कर दो कि अन्वेर्स के लिए इन्वर्स के लिए इक पिछले टोपिक के लिए कि फंक्सन का होना बहुत ज़्यूरी है अगर कोई फंक्सन वन आनोर ओन्टू स्वह करता है तो हम उसका फिर इन्वर्स के लिए और इसके लिए आखकेट है lear आज एक और question हम उसी के topic के ओपर discuss करने वाले हैं, लेकिन दोनों के अंदर उस question में क्या फर्ग रहेगा, दोनों में ये फर्ग रहेगा, कि दोनों के अंदर set अलग-अलग होगे, जैसे पिछली बार हमने set लिया था real से real पर, इस बार हमने change कर दिया set, और function के mapping के अंदर दोन r-minus 3 by 5 to r-minus 2 by 5, such that f of x equals to 2x over 5x plus 3, find its inverse, find its inverse, if it exist, if it exist, if it exist, अगर ये exist करता है, तो फिर इसका inverse कैसे निकलेगा, तो देखिसों से पहले होग सेट देखते हैं, हमारे पास set क्या है, तो आपको दिख रहा है अपर set है real r-minus 3 by 5, इसका सितों से meaning है, कि real number के अंदर एक value नहीं है, और वो value कौन सी नहीं है, minus 3 by 5 नहीं है, देखिए इसी question को define करते हैं, तो सबसे पहले हमने गातर set लिखते हैं, एक set लिखते हैं, तो पहले हम लिखते हैं, let to, इस set को मैंने a मांग दिया, let a equals to, set है r-minus 3 by 5, and b equals to r-2 by 5, be any set of, be any set of, be any set of real number, हम कै सकते हैं कि ये कोई set तो real number का ही है, बस उसके अंदर ये दो values नहीं है, एक set में ये value नहीं है, और एक set के इंदर ये value नहीं है, हमने इन दोनों को define कर दिया a और b से, इसके बाद मैपिन लिखते हैं, this implies हमारी mapping change हो गई है, that a tends to b, तो आपको दिख रहे हैं कि दोनों जगे अलग-अलग set है, इस पसंद को define कैसे करेंगे, और कैसे इसका 1-1 ओंडू निकाले हो, देखे, this implies function के definition, fx equals 2, तो हमें दिखाई दे रही है, 2x over 5x plus 3, पहला case, 1-1 check करते हैं, या नहीं है, तो बताया था, 1-1 के अंगर, let x1, x2 belongs to a, a मतलब mapping का पहला set, 1-1 ने पहले का था, mapping का पहला set होता है, उसके बाद एक और बात पांते हैं, let fx1 equals to fx2, this implies, fx1 की value, तो x की जगे change करतो, x1 करतो यहां पही, तो क्या बनेगी value, 2x1 over 5x1 plus 3 equals to 2x2 over 5x2 plus 3, यहां से हमने x1 की value define करनी है, उसके लिए cross multiplication और आगें फोल करते हैं, this implies, यहां से क्या बनेगी value, इन दोनों के multiply, तो 10x1 x2 plus में इसकी से 6x1 equals to इसकी से 10x1 x2 plus में 6x2, यह दोनों part cancel, और यहां से हमने लिख सकते हैं, x1 equals to x2, क्या बनेगा यहां से 6x1 equals to 6x2, 6x6 we can cancel, तो x1 equals to x2, और चेक करना होता है, यह belong करता है यह नहीं करता है, कहां पे पहले सेट में, लेकिन यह तो मैंने पहले बताया था, एक तो belong करेगा ही करेगा, तो कि यह value हम पहले ही मान के चलते हैं, belongs to a, यह संब्लाइज हम कह सकते हैं, यह equal to 1, 1 function है, चेक करते हैं, on to के लिए, on to, on to में क्या पहले हैं पहले हमने, कि let y belongs to second set, फिर एक और बार, let fx equals to y, रखिए है fx की value, 2x over 5x plus 3 equals to y, तिस है प्लाइज, यहां से हमने x की निकाल गए value, so on करते हैं इसको, तो यह आएगी, 2x equals to 5xy plus 3y, value of x की कैसे निकाली है, x x के पार्ट इकतरफ कर लेते हैं, तो यहां के लिए 5xy, इसको यहां ले आते हैं, इस इंब्लाइज, 2x minus 5xy equals to 3y, x हमने कोमन लिया, then 2 minus 5y equals to 3y, और यहां से x थी value क्या हो रही, 3y होगा, 2 minus 5 और चेक करना होता है, x कर निकलने के बाद, यह जो answer आया, यह फस चैट में लाइक करता हैं नहीं करता, तो चैट फस कुन सा है, ए, ए मतलब r minus minus के 3 by 5, चेक करते हैं यह value, r मतलब शेकर में नहीं है real number, मैंने का था, real में नीचे 0 नहीं आता, और अगर square root अगर बनता है, तो उसके अंदर negative value नहीं आती, तो square root तो है, लिकलने को से बनेगा कहां से, और negative value कहां से बनेगी, लेकिन condition है कि divide में तो 0 बन सकता है, और divide में 0 तहां बनेगा, अगर आप y के जगे रखे 2 by 5, तो यह value complete 0 बन जाती है, इसका मतलब तो यह हुआ कि यह वाली value इस set के अंदर लाई नहीं हुई, लेकिन दीकितार से y है क्या, y है b से बिलोंग करता है, y बिलोंग से बिलोंग करता है, और b क्या है, b है कि r में, रियल नमर में 2 by 5 नहीं है, और सब 2 by 5 नहीं रख सकते, तो यह value 0 नहीं बनेगी, 0 नहीं बनेगी, तो यह set से बिलोंग कर गया, बिलोंग कर गया तो लिखे हैं, बिलोंग से बिलोंग करता है, तो यह function क्या हो गया, sorry, on to function हो गया, on to हो गया, तो step repeat करने में बताया थे मैंने, तो जहां fx कर लगते हैं वहां उसे फर्स्ट मानना है equation जहां x के निगम के आपको इसे second मानना है यहां से हम second equation put second in equation first second को first day put करते हैं x की जगह पे तो आपको ये part में लिखा y equals to y यहां पहले भी चागवा चुके हैं on to के दर बताया था कि y equals to y कैसे बनता है इसका तो यह x के और यहां उठा कि रखोगे इसकी जगह पे उपर नीचे लगे कटेगा तो सिदा y equals to y बचेगा और आप यहां दे सकते हैं पार्ट को on to function बन-मन भी है on to भी है तो inverse exist हो गया this implies f inverse exist और करता अगर x कर गया है तो फिर inverse निकाल लेगे उसमें होताया था हमें पहले now क्या सब कुछ on to में देखते हैं on to पहले क्या है f x equals to y तो now f x equals to y यहां x equals to f को वहां लेगे तो f inverse y हो गया यहां x के रखिए value कहां से second equation से this implies this implies x के रखिए value तो क्या value यहां पे 3y और 2-5y equals to f inverse y और अगर यह value कहां से रखिए यह रखिए from second equation से यह आप inverse आ गया और इसके बाद हमने कहा था आप replace भी कर सकते हो value को तो अगर replace करो तो लिख सकते हो replace y by x listen guys तो f inverse x equals to value defined हो क्या है 3x over 2-5x हम कह सकते हैं इस function का यह inverse होगा तो इस तरह से हम function का inverse define कर सकते हैं तो function का 1-1 हो गया, onto हो गया और function की inverse की value defined हो गया इसके बाद हमारा function का एक topic बसता है और वह हम next topic के अंदर discuss करेंगे और फिर हम कैसे प्ले function अबारी खतम होते हैं उसके बाद last topic शुरू करेंगे हम binary operation तो function का last topic हम next topic के अंदर define करते हैं करेंगे हम लुट तो झाल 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 तो झाल झाल